सत साहेब, सिखाने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है? एक तो तरीका होता है कि प्रदर्शनी लगा करके, यानी कि कुछ बताना नहीं है, केवल कुछ वस्तुएँ रख करके प्रदर्शनी प्रदर्शित करके ही समाज को सिखाया जाता है। लेकिन ऐसी व्यवस्था से ज़्यादातर लोग नहीं सीख पाते, यानी जो उसका संदेश है वो नहीं पकड़ पाते हैं। तो या मूर्ति बना करके भी एक तरह से सिखाया जाता है, या रीति यानी मदरसों के द्वारा भी सिखाया जाता है, गुरुकुल के द्वारा भी सिखाया जाता है, या संघ के द्वारा भी सिखाया जाता है। गुरुकुल,मदरसे और संघ का एक ही तरीका होता है कि बच्चों को एक अच्छी संगति प्रदान करना, और अच्छी संगति प्रदान करके यानी उनके सदाचरण, उनके व्यवहार में अच्छे गुणों का विकसित करना, यानी अच्छी संगति से अच्छे समाज का निर्माण होता है। तो गुरुकुल की जगह मदरसों ने इस समय ले ली है। गुरुकुल तो एक तरह से ख़त्म ही हो गए हैं, लेकिन संपूर्ण विश्व में मदरसे अभी भी चल रहे हैं। लेकिन सिखाया क्या जाता है यह सबसे महत्वपूर्ण है। लेकिन सिखाने का सबसे अच्छा तरीका होता है संगति का, जो संघ में मिल सकती है या गुरुकुल में मिल सकती है या मदरसों में मिल सकती है। गुरुकुल वाले झांकियाँ निकालने लगे हैं, यानी गुरुकुल ख़त्म हो गए, लेकिन जिस समाज में गुरुकुल चला करता था अब वह समाज केवल झांकियाँ निकाल कर ही एक खास संदेश देना चाहता है। लेकिन उन झांकियों से समाज जो उन झांकियों का संदेश है वह नहीं पकड़ता है, वह केवल रंग रूप और चकाचौंध तक ही सीमित रह जाता है, सुंदरता को ही देखता है और भूल जाता है। बुद्ध का संग भी एक तरह से गुरुकुल या मदरसा ही था, यानी वहाँ पर भी संगति मिलती थी। तो सिखाने का सबसे अच्छा तरीका कौन सा है यह सोचना सबसे महत्वपूर्ण है, क्योंकि सामाजिक परिवर्तन जो होगा वह सिखाने के तरीके से ही होगा। कैसे समाज को कैसे सिखाया जाए, प्रदर्शनी लगाकर, तस्वीर या मूर्ति दिखा करके सिखाना, झांकियाँ निकाल कर सिखाना, गुरुकुल बनाकर, मदरसे बनाकर सिखाना। गुरुकुल में जैसा तुम सिखाओगे वैसा बच्चा सीख लेगा। गुरुकुल,मदरसे व संघ, बौद्ध धर्म में संघ होता है, तो गुरुकुल,मदरसों व संघ में जैसा तुम सिखाओगे वैसा बच्चे के आचरण में या व्यक्ति के आचरण में आ जाएगा।
और वही यानी जो आचरण में होगा वही समाज में कार्य, वह उसी तरह के कार्य करेगा। तो गुरुकुल व मदरसा व संघ के द्वारा बच्चों को अपनी संस्कृति, रीति रिवाज, व्यवसाय को सिखाने का सबसे अच्छा तरीका है। जो उन, जो एक धर्म है या जिस धर्म के नाम पर यह बने संघ, गुरुकुल और मदरसे बने हैं, उस धर्म की पूर्ण जो मूल सिद्धांत है उसको इन संघों के द्वारा सिखाया जाता है, वह सिखाया जा सकता है। देखिए, जो गुरुकुल होते हैं उनमें ध्यान योग करना आप सिखाएँ तो सद्गुणों का विकास होगा। जो मदरसे हैं उनमें पूर्ण ईमानदारी युक्त व्यवहार करना सिखाया जाए तो तब धर्म का विकास होगा, अच्छे सद्गुणों का विकास होगा, क्योंकि ईमान वही होता है जैसा तुम अपने लिए चाहते हो। यदि आप ये अपना एक रुपया नहीं खोना चाहते, देना चाहते, तो दूसरे का आप दस रुपये नहीं झूठ बोल करके नहीं ले सकते, या यानी यही ईमान है। और यदि आप अपने ये आपको एक सुई या कांटा चुभने से दर्द होता है तो दूसरे की गर्दन पर तलवार चलाना भी अन्यायपूर्ण है, वह ईमान नहीं है। जैसा तुम अपने लिए चाहते हो वैसा तुम्हारा आचरण दूसरे के प्रति होना चाहिए, यह पूर्ण ईमान है। और संघ में भी, यानी बौद्ध धर्म का जो संघ है उसमें भी पंचशील सिखाया जाता है। यदि पंचशील आपके आचरण में होंगे, समाज में अच्छाई सद्गुणों का विकास होगा। तो इन सब संघों, मदरसों और गुरुकुलों के द्वारा एक उच्च संस्कार युक्त आचरण सिखाया जाता है। लेकिन अधिकतर समाज संस्कृति को प्रदर्शनी, यानी जो सिखाया जाना था, जो संस्कृति सिखाई जानी थी, जो आचरण व्यवहार में लाया जाना था, उसको तो सिखा नहीं रहे हैं। लेकिन क्या है कि प्रदर्शनी लगा करके, झांकियाँ लगा करके, मूर्तियों के द्वारा व तस्वीरों के द्वारा सिखाने की कोशिश कर रहे हैं। यानी एक तरह से शॉर्टकट सभी लोग, सभी धर्म के लोग मार रहे हैं, जो सिखाने का सबसे अच्छा तरीका नहीं है। यानी जो आपने झांकियाँ बनाई, मूर्ति बनाई, जो आप बताना चाह रहे हैं, यदि सौ व्यक्ति खड़े हैं तो सौ में से किसी एक की समझ में आएगा, और यदि आप उसे प्रैक्टिकली सिखा रहे हैं उन सौ में से, तो सौ में से कोई एक आध की ही समझ में नहीं आएगा, लेकिन निन्यानवे की समझ में आ जाएगा। इसलिए गुरुकुल, मदरसों और संघों का विकास हुआ था, सभी धर्मों में हुआ था।
इसमें पैसा यानी झांकियाँ जो बनाई जाती है, प्रदर्शनी जो लगाई जाती है, मूर्तियाँ जो बनाई जाती हैं, उनमें पैसा रुपया सबसे ज़्यादा खर्च होता है और देखने वालों का नज़रिया शिक्षा वाला नहीं होता। यानी उस जो बताना चाह रहे हैं, दिखाना चाह रहे हैं, उससे कुछ शिक्षा ग्रहण करें तो यह नज़रिया जिनको दिखाना चाह रहे हैं उनका यह नज़रिया नहीं होता कि हमें इनसे क्या सीखना चाहिए, बल्कि उनका नज़रिया यह होता है कि मूर्ति, झांकी, तस्वीर कितनी सुंदर लग रही है, कितनी सुंदर ढंग से प्रस्तुति है, या उनका रंग और साज सज्जा कैसी है, यह महत्वपूर्ण हो रहा है। वह केवल रंगों के मैच व सुंदरता को ही देखता है। प्रदर्शनी, तस्वीर, मूर्तियाँ, झांकी क्या सिखाना व समझाना चाहती है उसकी तरफ कोई नहीं देखता है, न समझना चाहता है। गुरुकुल, मदरसों, संघों में आप क्या सिखा रहे हैं यह सबसे महत्वपूर्ण भी है। यानी जो गुरुकुल,मदरसे हैं, संघ है, इनमें गुरुजन कैसे हैं, यानी सिखाने वाले कैसे हैं, वह क्या सिखा रहे हैं, यह सबसे महत्वपूर्ण है इस समय में। वहाँ सम, वहाँ से समाज में नफरत भी घोली जा सकती है और समाज में प्यार व प्रेम, करुणा, दया और यानी भाईचारा भी वहाँ से सिखाया जा सकता है। ध्यान योग के द्वारा यानी हिंदू धर्म में ध्यान योग के द्वारा विश्व कुटुंबकम है, यह भी सिखाया जाता है। बौद्ध धर्म में संघ के द्वारा भवतु सर्वमंगलम, सबका कल्याण हो, यह भी सिखाया जाता है। इस्लाम धर्म में अल्लाह सर्वाधार है, अर्थात सभी जीव जंतुओं व मानव का आधार अल्लाह ही है, यानी सभी आपस में एक तरह से भाई बंद ही हैं, ऐसा भी सिखाया जाता है। मन को एकाग्र करने ईसाई धर्म में मन को एकाग्र करने वाली प्रार्थना से संपूर्ण जीवों में बिना भेदभाव के, बिना स्वार्थ के, सभी के साथ प्रेम।